इसी का एक earn ओर ठोगव है माले पास दås लाइन जॉइंग दड़ ड़ूइड पॉइंट प्राइंगर लेयांद दड़ लाइन जॉइनिग ड़ूइंग दा विड़ुइंट अव्डयस ओड़ प्राइंगर दोत्रत्रत्र देक की अब इस बार क्या गिवन है आपको किछली बार क्या गिवन था केबल एक ही मिट पॉइंट गिवन था और बोला था कि ये इसके क्या है अब की क्या गिवन है क्या रहा है कि दो आपको हम मिट पॉइंट दे रहे हैं मतलल कि लाइंट DT जो है किसी बाद पैरलल था सब पैरलल नहीं दे रहा है सिर्फ इतना बोल रहा है कि D is the midpoint of A B, E is the midpoint of A C, आपको पैरलल दिखाना है ओके, देखते हैं क्या होगा इदा देखे, the line joining the midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side, याद रखिये फिर देख बाद, अगर किसी triangle के देखे ये D है, ये D, अगर ये 3.5 cm है, इतना और ये भी 3.5 cm है और ये 3 cm है और ये भी कितना है, तब आप क्या बोलोगे, D is parallel to C ये चुँ रहा है, क्या आप प्रूफ अगर D, E को B, C के parallel प्रूफ करना हो, इसका मतलब e, yes इसका मतलब क्या आँ चलिए D, E, D, P, C C, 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 C और आद हो गया, yes गलत जा रहें, वाकुँ, आप गलत जा रहें, पिल्कुल, ये प्रेट सा थरुम लगेगा यहीं, थेट सा Converse लगेगा आप गलत जा रहे हैं, क्या आप पैरलल रोम रहेँ दिया अगर फेट सा थरुम लगा दोगे? अगर हम पर पहले AD upon DB निकाल के रखीए AD upon ECB निकाल लिए उसे भी निकाल के रखीए अगर दोनों क्या हो जाएं, same, तो थेल्सका converse करें, ठीक, तो बहुत असान है, AD upon DB मैंने निकाला, मेरा कितना आ गया, AD की निकाला मैं क्या रख सकता हूँ, why, because D is the midpoint of, it is given, cancel हो जाएगा, one upon, one आ गया, this is equation number one, similarly, AD upon EC, AD की जगा क्या रख सकते हूँ, why, जो रख पर डिच, तो यह side है, sorry, यह line है, DT line segment बेंगी, वो, AB और AC के midpoint को ही तो मिलाती है, तो उसका मुझब AB किसके equal होगा, AC, EC, यह EC किसके equal होगा, AD के, कट जाएगा, फिर ते कितना आ गया, now, from equation number one and equation number two, तो RHS one by one, LHS भी क्या हो जाएगे, same, from one and two, AD upon DB, is equals to AD upon EC, आग यह, AD upon DB equals to AD upon EC, so by the converse of DBT, yes, by converse of DBT, D is surely parallel to EC2,